हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक और प्रोग्राम बनाते हैं जिसमें हम लोग जो जैसे हम लोगों ने पिछले प्रोग्राम में इफ़ और एल्स स्टेटमेंट का यूज़ करके बनाया था, ऐसे ही इफ़ और एल्स स्टेटमेंट के अंडरस्टैंडिंग को और एनहेंस करने के लिए हम एक प्रोग्राम बनाते हैं, प्रोग्राम ऑफ लकी कार्ड्स। तो देखिए, प्रोग्राम ऑफ लकी कार्ड्स में क्या होता है कि जैसे हम लोग कार्ड्स के बारे में जानते हैं कि कार्ड्स प्ले करते हैं लोग, तो लेट्स इम्प्लीमेंट एक the game of lucky cards. Game of lucky cards मतलब हम मान लीजिए जैसे हम लोग ताश के पत्ते खेलते हैं तो उसमें हमारे पास जो पत्ता आया है वो लकी है या नहीं, उसका हम एक गेम खेलते हैं। अब इसमें क्या होता है कि हमें मालूम है कि एक सेट ऑफ जो स्टैंडर्ड ताश की जो गड्डी होती है, ठीक है, there are 52 cards in each deck and it is grouped into four suits, club, diamond, heart and spade. तो हमें मालूम है कि टोटल कितने कार्ड्स होते हैं, देयर आर 52 कार्ड्स, और ये 52 कार्ड्स जो है चार क्लब में बटे होते हैं, चार ग्रुप्स में। एक हो गया आपका क्लब, दूसरा हो गया डायमंड, तीसरा हो गया हार्ट और चौथा हो गया आपका ये स्पेड, ठीक है। और हर ग्रुप के थर्टीन थर्टीन कार्ड होते हैं, तो टोटल हमारे पास 52 कार्ड हो जाते हैं, ठीक है, ये हमें मालूम है। अब इसमें क्या होता है कि ये जो 13 कार्ड होते हैं ये कहाँ से कहाँ तक होते हैं, ये स्टार्ट होते हैं आपके एस से, ठीक है, उसके बाद फिर 2 3 4 ऐसे लेकर, और ये कहाँ तक जाते हैं, ये जाते हैं 10 तक, और उसके बाद फिर ये हो जाता है आपका 10 के बाद आता है आपका जेक, फिर क्वीन और फिर किंग, क्वीन और किंग। ये ताश के पत्ते आप सब लोग जानते होंगे। तो इस तरह होता है इसमें, ऐसे ही इस 13 में होता है, इस 13 में होता है और इस 13 में होता है, ठीक। अब इसमें क्या होता है कि some of these cards are considered लगी लकी, इनमें से कुछ कार्ड जो है हम उसको लकी कंसिडर करते हैं। अब हमें प्रोग्राम किस चीज़ का बनाना है, our task is to read a card as input and output if the card is lucky और नॉट। तो इसमें से कौन से लकी कार्ड है अभी हम आपको बता देते हैं। अब हमें क्या करना है, हमें एक प्रोग्राम बनाना है कि जो इस कार्ड को रीड करेगा और ये बताएगा कि लकी है या नहीं, ठीक। अब जो लकी कार्ड्स है वो मान लीजिए हमने कहा कि लकी कार्ड्स के प्री डिफाइंड सेट जो है, जो ऑलरेडी डिफाइंड है कि दीज कार्ड आर लकी, तो लकी कार्ड का जो प्री डिफाइंड सेट है वो हमने मान लिया से 1 2 3 4 करके हमने कहा कि पहला तो एक ये है ace of spade, ace of spade.
ये लकी कार्ड है। दूसरा हमने कहा कि मान लीजिए कोई भी हार्ट का कार्ड आता है अगर आपका, any heart, that is also taken as lucky. Third हमने लिया कि queen of diamond, queen of diamond, ये भी लकी हो गया। नेक्स्ट है आपका king of diamond, king of diamond, ये लकी हो गया। और पांचवा है आपका कि हमने कहा कोई भी किसी भी ग्रुप का अगर सेवन कार्ड आता है, सेवन नंबर का, तो वो लकी हो गया। तो यानी कि जो भी कार्ड हम रीड करते हैं उनमें से अगर कोई भी कार्ड इनमें से इनमें से कोई सा है मैच करता है तो हम कह देंगे कि वो लकी कार्ड है। ठीक, अब इसमें क्या होगा कि इस प्रोग्राम में it will have a list of conditions separated by or. Each condition can then take care of one category of lucky cards. ठीक है, तो अब इसमें क्या होगा, a sample run of such a program can be as follows. तो अगर हम इसका एक सैंपल रन करा के देखें कि हमें आउटपुट किस तरह मिलना चाहिए, तो सिंपली मान लीजिए हमने कहा कि साहब स्टार्टिंग ऐसे हो, जैसे हमने कहा enter your card, enter your card. ठीक, अब मान लीजिए हमने एंटर किया सेवन ऑफ हार्ट। ठीक, तो सेवन ऑफ हार्ट में क्या रिजल्ट क्या आएगा, ये सेवन है। ठीक है, तो इस वजह से ये हो जाएगा लकी। ठीक है, या हमने लिख दिया लकी यू। ठीक, फिर हमने दोबारा से रन कराया प्रोग्राम को, तो फिर आया एंटर योर कार्ड, और कार्ड जो एंटर हुआ वो हमने एंटर किया मान लीजिए क्वीन ऑफ स्पेड। ठीक, तो अब क्वीन ऑफ स्पेड देखिए जो भी हमारे जो लकी कार्ड वाली जो लिस्ट है यहाँ पे देखिए, ये ace of spade, any heart, queen of diamond, king of diamond, any seven. तो इनमें से क्वीन ऑफ स्पेड तो है नहीं, तो इसका मतलब क्या होगा कि ये लकी कार्ड नहीं है, तो हमने लिख दिया कि बेटर लक नेक्स्ट टाइम। तो रिजल्ट ये आ गया बेटर लक नेक्स्ट टाइम। ठीक है, तो इस तरह से हमें प्रोग्राम बनाना है। ठीक, मान लीजिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। हमने कहा एंटर योर कार्ड और हमने एंटर किया ace of spade, ace of spade. तो अब इसमें क्या होगा कि एस ऑफ स्पेड देखिए लकी कार्ड की लिस्ट में है, तो हम यहाँ फिर आ जाएगा रिजल्ट लकी you, ठीक, या लकी यू करके आपने मैसेज दे दिया, ठीक। तो ये प्रोग्राम आपको बनाना है। तो इस प्रोग्राम के लिए जब आप python में प्रोग्राम बनाएंगे तो वो किस तरह होगा कि वो इस तरह होगा, मान लीजिए हम यहाँ से प्रोग्राम बनाना शुरू करते हैं, सपोज कीजिए ये, तो लाइन नंबर वन यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ लिख, हमने लिखा कार्ड ऑफ स्यूट, ठीक है, यहाँ हमने लिखा card of suit, card of suit में इज इक्वल टू हमने लिख दिया इनपुट, और यहाँ लिखा enter your card, enter your card, ठीक है। और यहाँ पे हमने इसको क्या किया, स्प्लिट। अभी स्प्लिट का क्या यूज होगा अभी हम आपको बताएंगे, ठीक। फिर लाइन नंबर टू पे हमने कुछ नहीं लिखा, लाइन नंबर थ्री में हमने लिखा if suit is equal to, ठीक है, spade and card equal to क्या है, एस, ठीक है। ये अगर कंडीशन है, फिर हमने कहा और, और फिर स्लैश लगा दिया, ठीक, लाइन कनेक्टिविटी के लिए। फिर हमने फोर्थ लाइन में लिखा suit is equal to heart, suit is equal to heart, ठीक। फिर लाइन नंबर फिफ्थ में हमने लिख दिया suit is equal to diamond, suit is equal to diamond and card equal to हो गया क्वीन, ठीक है, ये हो गया। फिर हमने कहा और स्लैश, ठीक है। अच्छा, इस लाइन को भी कनेक्टिविटी करने के लिए यहाँ पे भी और स्लैश, ठीक। फिर हमने कहा suit is equal to diamond, diamond and card equal to हो गया किंग, ठीक। फिर हमने कहा और स्लैश, और फिर लास्ट कंडीशन जो थी कार्ड इक्वल टू सेवन, तो हमने यहाँ लिखा कार्ड इक्वल टू सेवन। तो लकी कार्ड की सारी कंडीशन हमने डाल दी। तब हमने यहाँ प्रिंट कर दिया प्रिंट, यहाँ लिख दिया हमने लकी यू, या कुछ भी लिख सकते हैं, यू आर लकी, या जैसे भी लिखना चाहें, ये आपने दे दिया, ठीक। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप लाइन नंबर एट में आइए। लाइन नंबर एट में हम यहाँ पे लिखेंगे, लाइन नंबर एट तो प्रिंट लगी हो गया। लाइन नंबर नाइन, यहाँ पे लाइन नंबर एट तो ये हो गया, ठीक, ये हो जाएगा लाइन नंबर नाइन। यहाँ आपने लिखा एल्स और फिर आपने लिख दिया print better luck next time, यहाँ आपने लिख दिया print better luck next time, ठीक है। तो इस तरह से आप इस प्रोग्राम को बना सकते हैं। अब इसमें जो ध्यान देने वाली चीज़ है वो आप ये देखिए कि line number one uses the split method to separate the three words. अब यहाँ पे आप देखिए लाइन नंबर वन में यहाँ पे हमने ये देखिए लाइन नंबर वन में हमने स्प्लिट यूज किया हुआ है, ये स्प्लिट यूज किया हुआ है। ये किस लिए यूज किया हमने? We have used split method to separate the three words. तीन वर्ड्स को सेपरेट करने के लिए हमने स्प्लिट यूज किया हुआ है। And the card in it, find the suit and the card in it. तो ये जो हमने कहा है कि कार्ड ऑफ स्यूट, तो इन तीनों को सेपरेट करने के लिए हमने यहाँ स्प्लिट मेथड यूज किया हुआ है। अब इसके बाद क्या होगा, it then runs a large if condition separated by और split on multiple lines connected by backslash. अब इसके बाद देखिए पूरी इफ कंडीशन यहाँ से यहाँ तक है, तो ये लार्ज इफ कंडीशन है। तो इसमें हमने क्या किया हुआ है कि ये इफ कंडीशन एक दूसरे से सेपरेट किससे की हुई है, और से, कि ये कंडीशन हो या ये कंडीशन हो या ये कंडीशन हो या ये कंडीशन हो, और चूंकि ये मल्टीपल लाइंस में हमने लिखा है तो इसलिए हमने इस स्लैश का इस्तेमाल किया। अगर एक ही लाइन में लिखते चले जाते तो केवल और रहता बीच में, चूंकि हमने मल्टीपल अलग-अलग लाइनों में कंटिन्यू किया हुआ इसी इफ स्टेटमेंट को, तो इसलिए हम इस बैक स्लैश का यूज कर रहे हैं, ठीक। अब इसमें क्या होगा कि इनमें से अगर कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई होगी, ठीक है, if any one of these condition is satisfied, तो आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, लकी यू।
ठीक है, इसका मतलब पता चल जाएगा कि ये एक लकी कार्ड है। ठीक, अब इसमें क्या है कि इसमें एक चीज़ आपको ये ध्यान रखनी पड़ेगी कि यहाँ पे लाइन नंबर सेवन में आपने ये केवल सेवन यूज़ किया है, string नहीं यूज़ किया है। क्यों? कि note that line seven should use string comma seven and not integer seven. तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो आपने सेवन यूज़ किया है इसकी बजाय आपको इंटीजर सेवन यूज़ करना पड़ेगा। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आपको ऐसे, ठीक है, string सेवन बनाना पड़ेगा instead of integer seven. Clear? तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस तरह से आप एक प्रोग्राम डिजाइन कर सकते हैं जो कार्ड को रीड करके बता देगा कि ये लकी कार्ड है कि है या नहीं, और कौन सा कार्ड लकी है वो प्री डिफाइंड सेट में ऑलरेडी डिफाइंड होगा। इसी प्रोग्राम में कुछ और हम चेंजेस कर सकते हैं इनवैलिड कार्ड्स को बताने के लिए, तो उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो I hope कि ये प्रोग्राम आपको क्लियर हो गया होगा। इससे आपको इफ और एल्स <coughs> कंडीशन को आप कैसे और how effectively you can use that condition ये भी क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.